दोस्तों नमस्कार, daily read book में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग लुसेंट साइंस बुक से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डील करेंगे। पिछले वीडियो में 121 प्रश्नों तक का अध्ययन कर चुके हैं। इस वीडियो में 122 से 181 प्रश्नों तक का अध्ययन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा टमाटर के लाल रंग के लिए उत्तरदायी है? तो इसका आंसर होगा लाइकोपीन। टमाटर में लाल रंग लाइकोपीन के कारण होता है। गाजर का रंग किसकी मौजूदगी के कारण ऐसा होता है? तो गाजर में कैरोटीन होता है, कैरोटीन के कारण। पपीते के पीले रंग का कारण है, पपीते के पीले रंग का कारण है कैरिका जैंथीन। अगला प्रश्न है, मिर्च की तीक्ष्णता का कारण है? इसका आंसर होगा कैप्सेसिन की उपस्थिति। सिनकोना का कौन सा भाग औषधि देता है? तो ये होगा छाल। सिनकोना के छाल से औषधि प्राप्त किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा कारक बीजों के प्रकीर्णन द्वारा पादपों के प्रवर्धन में योगदान नहीं करता? तो ये है कवक। तो योगदान कौन कौन करता है? पवन, जंतु, जल, ये सब योगदान करते हैं, लेकिन कवक का कोई योगदान नहीं होता है। धम, धनिया में उपयोगी अंश होते हैं, तो धनिया में उपयोगी अंश होते हैं पत्ते और सूखे फल। अफीम पोस्ता पौधे के किस भाग से प्राप्त की जाती है? तो ये अधपके फल से प्राप्त किया जाता है। इस पेड़ की छाल मसाले के रूप में प्रयोग की जाती है। आंसर होगा दालचीनी। दालचीनी की छाल मसाले के रूप में उपयोग किया जाता है। केसर मसाला बनाने के लिए पौधे का कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? तो आंसर होगा वर्तिकाग्र। निम्नलिखित में से कौन सा पादप रेशा तने से प्राप्त होता है? तो ये सनई, सनई तने से प्राप्त होता है। निम्न रेशों में से कौन पौधे के तने का उत्पाद नहीं है? तो ये कपास, कपास बीज का उत्पाद है, जबकि सन, पटसन, जूट ये सब तने से प्राप्त किया जाता है। लौंग किससे प्राप्त होता है? लौंग फूल की कली से प्राप्त होता है। अफीम प्राप्त किया जाता है। अफीम बिना पके फल के लेटेक्स से प्राप्त किया जाता है।
क्रिकेट के बल्ले बनाने के लिए किस लकड़ी का प्रयोग किया जाता है? तो आंसर होगा सैलिक्स पर म्यूरिया। सैलिक्स पर म्यूरिया। संवहनी पौधों में पानी ऊपर किससे जाता है? तो पानी जाइलम के द्वारा जाता है, जबकि फूड जाता है फ्लोएम के द्वारा। पौधों में जाइलम की उपस्थिति से निम्नलिखित में से क्या होता है? तो जाइलम की उपस्थिति जल का संवहन होता है, जल का वहन होता है। पौधों में फ्लोएम मुख्यतः उत्तरदायी होती है आहार वहन के लिए। पत्तियों में उत्पादित भोजन सभी अंगों में फ्लोएम के माध्यम से जाता है। अगला अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से पेड़ की वर्षों की आयु का पता लगाने हेतु कौन सी तकनीक का प्रयोग किया जाता है? आंसर होगा पेड़ की छल्लों की संख्या की गणना। तो पेड़ की छल्लों की संख्या गणना करके पेड़ की आयु का पता लगाया जाता है। वाणिज्यिक मूल्य वाला कॉर्क किससे प्राप्त होता है? ये क्वेकर्स से प्राप्त होता है। पत्तों का हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो पत्तों का हरा रंग क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण होता है। क्लोरोफिल में कौन सा तत्व ये धातु होता है? तो ये मैग्नीशियम होता है। मैग्नीशियम निम्नलिखित में से किसका संगठक धातु है? तो ये क्लोरोफिल का इसका आंसर होगा। पौधों में क्लोरोफिल बनाने के लिए कौन सा तत्व सहायक होता है? तो ये होगा मैग्नीस, मैग्नीशियम एमजी। हरे रंग का पदार्थ जो पौधों में प्रकाश संश्लेषण करता है वह निम्नलिखित में कौन है? यह इसका आंसर होगा क्लोरोफिल। प्रकाश संश्लेषण पौधों में क्लोरोफिल के कारण होता है। अगला प्रश्न है, कथन दिया हुआ है, कारण दिया हुआ है और कौन से कारण और कथन सही है उसका जांच करना है। पत्तियों का रंग हरा होता है, सही बात है। क्लोरोफिल एक हरा वर्णक पत्तों में मौजूद, सही विकल्प को चुनें। तो इसका आंसर होगा ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है।
पौधे व पेड़ खाना तैयार करने की प्रक्रिया कहलाती है, तो ये कहलाती है फोटोसिंथेसिस। इसको हिंदी में कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। पौधे भोजन का निर्माण करने के लिए निम्नलिखित में से किससे ऊर्जा प्राप्त करते हैं? तो ये सूर्य से ऊर्जा प्राप्त करते हैं। सौर ऊर्जा का अधिकतम यौगिकीकरण किसके द्वारा होता है? तो हरे पौधे के द्वारा होता है। अगला प्रश्न है, कथन और कारण दिए हुए हैं, देखना है कौन सही होता है। पत्ती के हरे रंग का कारण एक वर्णक है जिसे क्लोरोफिल कहते हैं, सही है। प्रकाश संश्लेषण एक प्रक्रिया है जो प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो इसमें कौन विकल्प सही है चुनना है। तो ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप कहाँ चलता है? तो ये चलता है प्रकाश के नीले व लाल क्षेत्र में। सबसे अधिक प्रकाश संश्लेषण नीले और लाल क्षेत्र में होता है। तो नीले में और नीले और लाल में से सबसे ज़्यादा लाल में। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण में कौन सा प्रकाश सबसे कम प्रभावी है? तो ये होगा इसका आंसर हरा प्रकाश। प्रकाश संश्लेषण में कौन सा प्रकाश सबसे अधिक प्रभावकारी होता है? तो इसका आंसर होगा लाल। प्रकाश संश्लेषण होता है कहाँ होता है? तो क्लोरोप्लास्ट में होता है। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद है। प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद है कार्बोहाइड्रेट, जिसे स्टार्च कहते हैं। प्रकाश संश्लेषण होता है, हाँ होता है। प्रकाश संश्लेषण केवल दिन में होता है। प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? तो प्रकाश संश्लेषण के लिए CO2 gas आवश्यक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया कार्बन डाइऑक्साइड वातावरण को हट हटाती है? इसका आंसर होगा प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण के समय निकलने वाली गैस का क्या नाम है? तो ये ऑक्सीजन। और ये कहाँ से निकलता है? जल से निकलता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण के दौरान निकलने वाली ऑक्सीजन किसके विखंडन से आती है? तो जल के विखंडन से आती है। प्रकाश संश्लेषण के दौरान ऑक्सीजन किस कारण विमोचित होती है? तो इसका आंसर होगा जल का प्रकाश अपघटन। आंसर होगा इसका बी।
अगला प्रश्न है, यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां यानी पेड़ पौधे समाप्त हो जाए तो किस गैस की कमी होगी? तो जाहिर सी बात है ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में प्रकाश ऊर्जा बदलती है, प्रकाश ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में बदलती है। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग पौधों में खाद्यान्न का भंडारण तैयार करने के लिए मुख्यतः किया जाता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल का। अगला प्रश्न है, फोटोसिंथेसिस के किस स्तर पर ग्लूकोज का निर्माण होता है? तो इसका आंसर होगा केल्विन साइकिल। और केल्विन को भी, मेलविन केल्विन को प्रकाश संश्लेषण में नोबेल पुरस्कार मिला था, ये प्रश्न याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा ऑर्गेनेल पौधों में सी ओ टू, एच टू ओ और ऊर्जा में पायरुवेट के व्यवधान को पोषित करता है? इसका आंसर होगा माइटोकॉन्ड्रिया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित किसके द्वारा ऊर्जा प्रकाश प्रतिक्रिया से अंधकार प्रतिक्रिया में स्थानांतरित होती है? तो ये होगा एटीपी। पौधों की पत्तियों से पानी के वाष्पीकरण को क्या कहते हैं? इसका आंसर होगा ट्रांसपीरेशन, जिसे हिंदी में कहते हैं वाष्पोत्सर्जन। पौधों का शिथिल होना की डैश की वजह से होता है, वाष्पोत्सर्जन की वजह से होता है। अगला प्रश्न है, वाष्पोत्सर्जन के लिए पौधों की निम्नलिखित संरचनाओं में से कौन जिम्मेदार है? इसका आंसर होगा रंध्र। निम्नलिखित में से किस एक शारीरिक क्रियात्मक प्रक्रिया में पादप से अतिरिक्त जल बूंदों के रूप में निकलता है? ये बिंदु स्राव के रूप में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे अवायवीय श्वसन कहा जाता है? ऑक्सीजन के बिना श्वसन अवायवीय श्वसन कहा जाता है। अगला प्रश्न है, पौधे के लिए प्राथमिक पोषक तत्वों के रूप में ज्ञात तत्व कौन से हैं? ये है नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधे के विकास के लिए आवश्यक नहीं है? तो ये सोडियम आवश्यक नहीं है, जबकि पोटेशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम पौधे के विकास के लिए आवश्यक हैं। और यह क्वेश्चन दो बीपीएससी 2016 में पूछा गया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
जिस रूप में पौधे नाइट्रोजन प्राप्त करते हैं वह है नाइट्रेट। पौधे नाइट्रेट के रूप में नाइट्रोजन प्राप्त करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी फसल मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है? तो यह है मटर। जनरली दलहनी पौधे होती है और इसमें मटर है। कौन से पौधे में नाइट्रोजन अस्थायीकरण की क्षमता होती है? तो ये होती है चना में, अन्य दलहन में। दलहनी पौधे के जड़ों में राइजोबियम नामक जीवाणु पाया जाता है जो प्रोटीन संश्लेषण करता है, नाइट्रोजन को अस्थायीकरण करता है। अगला प्रश्न है, ऑक्जेनोमीटर का प्रयोग करते हैं। ऑक्जेनोमीटर का प्रयोग वृद्धि दर मापने में करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन नहीं है? इंसुलिन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पौधों का हार्मोन नहीं है? तो कैल्शियम हार्मोन नहीं है, जबकि साइटोकाइनिन, ऑक्सिन, जिब्रेलिन ये पौधे का हार्मोन है। निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है? तो यह है साइटोकाइनिन पादप हार्मोन है, जबकि थायरोक्सिन, एस्ट्रोजन, इंसुलिन ये जंतु हार्मोन है। तो यह आज इतना ही, एक सौ इक्यासी प्रश्नों तक अध्ययन कर चुके हैं। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।